नेक्स्ट टॉपिक पे जो है तीन सफ़ेद जहर के बारे में यूज करते हैं। एक है maida, दूसरा है चीनी और तीसरा है नमक। ये कैसे जहर की तरह इस्तेमाल करते हैं। आपका maida हो गया, मैदे के बारे में मैंने पहले बोल लिया है। तो अभी जो हम बात करने वाले हैं चीनी के बारे में बात करते हैं। चीनी को जहर कैसे माना जाता है? पहला है, हम जो चीनी अभी यूज इस्तेमाल करते हैं ना, वो असली में ऐसा नहीं दिखता है और इतना व्हाइट नहीं होता। इसको व्हाइट बनाने के लिए केमिकल्स डाला जाता है, जैसे कि आपका फॉस्फोरिक एसिड हो गया, आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो गया, सल्फर डाइऑक्साइड हो गया। ऐसे ही कुछ केमिकल्स यूज करते हैं उसे सफ़ेद बनाने के लिए, जो कि हमारे सेहत के लिए हानिकारक। फॉस्फोरिक एसिड इतना हानिकारक है जो आपको बोन डेंसिटी को डैमेज कर सकता है, ऑस्टियोपोरोसिस तक कर करवा सकता है आप, आपके बॉडी में। और दूसरा है, चीनी खाने से और क्या होता है, आपका ब्लड का ग्लूकोज लेवल जो है वो ज़्यादा रहता है। अगर आप ज़्यादा चीनी खाओगे तो ब्लड में शुगर लेवल बढ़ जाएगा। कुछ दिनों के बाद इंसुलिन सिक्रेशन बहुत ही ज़्यादा वो चीनी खाने की वजह से इंसुलिन सिक्रेशन कम हो जाएगा और डायबिटीज आपको आराम से। और जो तीसरी चीनी के बारे में, अगर आप चीनी लेते हो ना ज़्यादा आपके खाने में, तो आपका वाटर रिटेंशन जो है बॉडी में, वाटर रिटेंशन बढ़ जाता है, जिसके वजह से हमारा वेट भी बढ़ सकता है। Sugar is more addictive than cocaine. लोग पुराने लोग हैं, बूढ़े लोग हैं, उनको आप चीनी छोड़ने की बात करो ना तो वो छोड़ नहीं पाएंगे। तो वो अगर वो चीनी आप बंद भी कर लो तो वो उसके ऑल्टरनेटिव को ढूंढते हैं, जैसे cold drinks हो गया, आइसक्रीम्स हो गए, केक्स हो गए, बटर केक हो गया, बिस्किट्स हो गया, वो इसी से अपना शुगर लेवल को मेंटेन कर लेते हैं, क्योंकि बॉडी को शुगर चाहिए ही होता है, वो इतना एडिक्टिव हो जाता है उसके बारे में। और तीसरा जो है वो है सॉल्ट। सॉल्ट के बारे में क्या है ना, एक तो इसे रिफाइन करने के लिए अगेन फॉस्फोरिक एसिड डाला जाता है, जो कि आपकी बॉडी के लिए ठीक नहीं है। और दूसरी बात जो है, उसको फ्री फ्लो रखने के लिए उसका एक एंटी केकिंग एजेंट यूज करते हैं, जिसका नाम है कैल्शियम सिलिकेट। वो इतना खतरनाक है ना, कैंसर पेशेंट से सबका लिंक आप कैल्शियम सिलिकेट से आराम से कर सकते हो, इतना ज़्यादा खराब है। हमारा नमक खाना हम तो बंद नहीं कर सकते, या फिर चीनी खाना बंद नहीं कर सकते, तो उसका ऑल्टरनेटिव क्या है हमारे पास? आप गुड़ यूज़ कर सकते हैं, उसके ज़्यादा शहद यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि गुड़ शहद यही है जो पंचामृत में यूज होते हैं। चीनी हमारा पंचामृत में है नहीं। अगर अच्छा होता है सेहत के लिए ना, तो हमारे जो पंचामृत होते हैं, पांच अमृत जो होते हैं, एक है गुड़, शहद, घी, दूध और दही, ये पांच है हमारा पांच अमृत ऐसे बोला जाता है। तो चीनी उसमें नहीं है, आप वो दोनों यूज करते हैं, वो चीनी के जगह आप गुड़ और शहद यूज कर सकते हैं, सही है। और दूसरी बात है हमारा नमक। नमक की जगह जगह हम क्या यूज कर सकते हैं? आप बेसिकली नमक जो आजकल के नमक पे ज़्यादा यूज करते हैं ना, वो आयोडीन की वजह से यूज करते हैं। तो नमक चूज करें जो कि जहाँ जिसके पास नमी हो थोड़ा सा, क्योंकि नमक और नमी दोनों जुड़े हुए होते हैं। नमी जो है उसको हाइग्रोस्कोपिक कंपाउंड्स बोलते हैं। सॉल्ट एक हाईली हाइग्रोस्कोपिक कंपाउंड्स है। हाइग्रोस्कोपिक का मतलब जो नमी को पकड़ लेते हैं, जैसे आपका coffee हो गया, मिल्क पाउडर हो गया, चीनी हो गया, आपका नमक हो गया, ऐसे ही जो चीज़ों को बोलते हैं हाइग्रोस्कोपिक। और नमक जो है वो नेचुरली हाइग्रोस्कोपिक है, वो उसके पास नमी है, इसीलिए उसको नमक बोलते हैं। अगर इससे आपका उसके नमी को छुड़ा लेते हो ना, तो उसको नम, नमक बोलने की कोई जरूरत, तो वो पॉइजन ही हो जाता है फिर। तो ऐसे सॉल्ट का यूज करें जो जिसके पास थोड़ा बहुत नमी हो। लोग सोच रहे हैं कि हम नमक खाते हैं हमारे सोडियम और क्लोरीन की लेवल को मेंटेन करने के लिए। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप बिना नमक के खाना खाएं और प्रॉपर डाइट करें, जैसे कंप्लीट डाइट जहाँ पे आपको कार्बोहाइड्रेट हो, प्रोटीन हो, माइक्रोन्यूट्रिएंट सब हो, ग्रीन वेजिटेबल्स हो, लीफी वेजिटेबल्स हो, हो अगर आपके खाने में ना, तो आपको नमक की कोई जरूरत नहीं है, ऐसा नहीं। तो चलते हैं हमारी नेक्स्ट टॉपिक पे, चौथा टॉपिक पे, जो है जो कि है चाय और coffee के बारे में। तो चाय में क्या खराबी है? चाय में कुछ भी खराबी नहीं है। जो भी खराबी है हमारे यूज करने में खराबी है। हम कब यूज करते हैं उसको? सुबह। बहुत सारे लोगों को ऐसे है कि आप चाय सुबह उठो, चाय खाली पेट में, और, और ऐसे भी लोग हैं जिनको चाय नहीं पीते हैं तो उनका मोशन भी क्लियर नहीं होता। तो होता क्या है चाय में? अगर आप चाय की पीएच देखो ना, तो चाय की पीएच नॉर्मली 4.9 से लेकर 5.5 तक जाता है, जो कि केमिकली एसिडिक है। दूसरी बात क्या है, हम जब खाली पेट होते हैं, सुबह उठते हैं, खाली पेट होता है, हमारे पेट में ऑलरेडी एसिड होकर रहता है, हमारा पीएच टू टू या थ्री, थ्री के आसपास ही होता है, और उसके ऊपर से हम ज़्यादा एसिड डालते हैं तो गैस्ट्राइटिस जो पेशेंट होता है ना, उनका मेन रीजन यही है। अगर आप खाली पेट में चाय लेते हो तो वही आपका सबसे बड़ा रीजन होता है गैस्ट्राइटिस पेशेंट के लिए। और उसके बाद शुरू हो जाता है प्रॉब्लम्स, आपका ब्लोटिंग होता है, फ्लैटुलेंस होते हैं, हार्ट बर्न होते हैं, ऐसे बहुत ही सारे होते हैं। वो तो सब छोटी छोटी बात है। सबसे बड़ी बात जो होती है वो है आपका स्टमक अल्सर के बारे में। ये कोई नहीं सोचता है, लोग सिर्फ खाने के बारे में सोचते हैं, मेरा शायद खाने में थोड़ा तेल ज़्यादा हो गया और खाने में थोड़ा मसाले ज़्यादा हो गए, इसी के ऊपर सबका नज़र है। कोई ये नहीं देखता कि मैं सुबह उठ के खाली पेट में coffee या चाय पी लिया, क्यों? हमें फ्रेश लगना चाहिए। यार फ्रेश लगता है वो तो कैफीन की वजह से है। क्या है और एक बैड हैबिट्स क्या है, कुछ लोग हेल्थ कॉन्शियस होकर क्या करते हैं ना, green tea का यूज करते हैं। सही है, green tea आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है और उसका पीएच भी सात से लेके दस तक है। तो हम green tea के बारे में क्यों बात कर रहे हैं ना, green tea को जिस तरह से यूज करते हैं ना लोग, वो खराब है।
green tea को सात से आठ बार यूज़ करते हैं अपनी डाइट पे, क्योंकि हमें उनको जल्दी पतला होना है, जल्दी पतला होना होता है। जो भी चीज़ जल्दी काम करता है ना, वो आपको बॉडी को उतना ही नुकसान पहुंचाता है, बहुत ही नुकसान पहुंचाता है। जितने भी जो चीज़ जल्दी काम करता है, जो आपको जल्दी पतला कर देगा, जल्दी मोटा कर देगा, जल्दी ऊंचा कर देगा, या फिर जो जो भी जल्दी करेगा ना, वो आपको खराब ही करेगा। और सबसे ज़्यादा खराब करते हैं जो आपको जल्दी गोरा गोरा बना रहे हैं, वही सबसे ज़्यादा खराब केमिकल्स हैं। चलिए कभी उन लोगों के बारे में कभी दूसरा वीडियो बनाएंगे। अभी हम चाय के ऊपर जाते हैं, green tea के ऊपर जाते हैं, सही है। तो green tea में क्या प्रॉब्लम है ना, अब जो सात आठ बार यूज करते हो, जो पहला चीज वो प्रॉब्लम होता है वो है कैफीन ओवरडोज की वजह से। कैफीन ओवरडोज की वजह से नींद कंप्लीट नहीं होगा, एंग्जाइटी इशू हो जाएगा, आपका नौसिया की प्रॉब्लम शुरू हो जाएगा, आपका इरिटेशन का प्रॉब्लम शुरू हो जाएगा, आपका बिहेवियरल चेंजेस आ जाएंगे आपकी बॉडी में। तो ऐसे green tea यूज़ करें, हमेशा खाने के 20-25 मिनट बाद यूज़ करें। और चाय भी अगर पीते हैं ना, तो चाय भी आप खाने के 20 या 25 मिनट बाद पीते हैं तो आपको ना ये पेट में कुछ भी खराबी करेगा और ना ही ये कोई आपको साइड इफेक्ट्स दिखाएगा। है साइड इफेक्ट्स फिर भी है, क्योंकि जहां पे कैफीन है, चाय है और coffee है, वहां पे साइड इफेक्ट्स हैं, लेकिन इतना ज़्यादा आपको बॉडी को खराब नहीं करेगा। और जितना हो सके आप कैफीन के क्वांटिटी को कम रखें। चाय या coffee जब यूज़ करते हैं तो जितने मात्रा में हो सके उतना कम यूज़ करें, नहीं तो आपका हार्ट रिलेटेड है, टैकीकार्डिया हो सकता है, आपको अनईजी फील कर सकते हैं आप लोग उसकी वजह से। उसके जगह आप क्या यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको मोशन क्लियर करना है सुबह उठ के, तो मैं और एक स्पेशल वीडियो में बना रहा हूँ जो पांच ऐसे हेल्दी ड्रिंक्स जो आप सुबह उठ के पी सकते हैं। जैसे आपका ब्लू tea हो गया, हिबिस्कस tea हो, tea हो गया, आप जीरा पानी यूज़ कर सकते हैं। ऐसे ही कुछ चाय है जो मैं अपने लिए यूज़ करता हूँ, बॉडी को डिटॉक्सीफाई भी कर सकते हैं। तो चलते हैं हमारी आखिरी टॉपिक पे, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, वो है cold drinks. यस, जितने भी सारे एरेटेड कोल्ड बेवरेजेस आप यूज़ करते हैं वो इतने ज़्यादा ख़राब है ना, इतने ज़्यादा ख़राब है, मैं जितना ही बोलूँ वो उतना कम है उन लोगों के लिए। जितने भी cold drinks हैं वो पहले क्या है उनके इंग्रेडिएंट्स के बारे में, पहला है वाटर, कौन से वाटर यूज़ करते हैं किसी को नहीं बताता ये। दूसरा है शुगर कंटेंट्स, मतलब सौ सौ एम एल अगर आप पीते हो cold drinks तो उसमें लगभग चौदह से पंद्रह ग्राम सिर्फ चीनी होता है। और तीसरी जो होता है कार्बन डाइऑक्साइड होता है, जो वाटर से मिला हुआ होता है, जिसके वजह से आपको एसेंस आता है, वो जो एफरवेसेंस होता है। और चौथा है कैफीन। कुछ cold drinks होते हैं जिनमें कैफीन होता है और वो बॉटल के पीछे बिल्कुल लिखा हुआ होता है this cold drinks और कंटेन्स कैफीन। अभी जो बात करने वाले हैं यूज के वजह से क्या क्या खराब है, वो तो केमिकल्स के वजह से क्या क्या खराबी है वो तो बोल चुके हैं, वो सब सबने बता चुका है कि cold drinks बहुत ही खराब है, फास्फोरिक एसिड है, ये है वो है, बहुत सारी चीज केमिकल्स हैं और उनके साइड इफेक्ट्स मैंने बोला है। हम जो आज बात करने वाले हैं वो सिर्फ हमारे यूज करने की तरीकों के बारे में बात कर रहे हैं, तो कहाँ पे ये कैसे यूज कर सकते हैं। ज़्यादातर लोग खाने के टाइम पे यूज करते हैं। पहला चीज़ है, जब हम ऑयली फूड खाते हैं और उसके साथ cold drinks लेते हैं, जैसे कि आपका वड़ा पाव हो गया, समोसा हो गया, और कुछ ब्रांड्स जो होते हैं वो उनका तो एजेंडा ही ऐसा है, उनका एडवर्टाइजमेंट भी ऐसा होता है, this brand taste best with samosa और टेस्ट बेस्ट विथ वड़ा। कोई भी खा-, खाना हो, किसी का भी टेस्ट एनहांस नहीं होता आपके cold drinks के वजह से। बल्कि होता क्या है, जब आप ऑयली फूड लेते हो और उसके साथ cold drinks लेते हो, ऑयली फूड में जो ऑयल होता है ना, वो लंप फॉर्मेशन कर लेते हैं, तो उनका डाइजेशन ठीक से नहीं होता हो पाता। तो होता क्या है, इंटेस्टाइन को बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है। एक तो ये लोग, अ, ये जो चीज़ होते हैं जो लंप होते हैं हजम नहीं होते, वो जाते हैं इंटेस्टाइन पे और इंटेस्टाइन को बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। और, और क्या करते हैं ये लोग, फैट कंटेंट है बहुत ही बड़ा लेते हैं, ब्लड में कोलेस्ट्रॉल लेवल को बहुत ऊंचा कर लेते हैं। और क्या करते हैं ये, आपका मेटाबॉलिज्म जो है उसको स्लो कर देते हैं, जिसके वजह से आप डिप्रेस्ड फील करते हो, ज़्यादा हैवी फील करते हो। खाना नहीं खाया अभी तब फिर भी एक cold drinks पी लिया ना, तो हमको लगता है हमने एक मील खा लिया। दूसरा यूज़ कैसे करते हैं, खाली पेट जब होते हैं, तो खाली पेट हम cold drinks ले लेते हैं, फॉस्फोरिक एसिड होता है, दूसरा सिट्रिक एसिड होता है, और तीसरा जो है वो बन जाता है कैसे, हाइड्रो वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड के मिलने की वजह से का-, कार्बोनिक एसिड हो जाता है। और ये तीनों एसिड मिलकर उसका एसिडिक पीएच जो है बहुत कम कर लेते हैं, किसका, cold drinks का। और वो ज़्यादा ब-, खराब इफेक्ट पहुंचाता है किस पे, हमारी स्टमक। तो और क्या क्या होता है, बोन डिप्लीशन होता है फॉस्फोरिक एसिड के वजह से। बॉडी में जो कैल्शियम और फॉस्फोरस लेवल वो भी डाउन हो जाता है, जिसकी वजह से आपको ऑस्टियोपोरोसिस हो गया, आपका बोन वीक हो जाता है, बोन डेंसिटी कम हो जाता है। और तीसरा यूज कैसे करते हैं cold drinks का, वो जब प्यासे होते हैं तभी यूज करते हैं cold drinks को। होता क्या है, जब आप प्यासे हो, आपका बॉडी ऑलरेडी डिहाइड्रेटेड है, तभी आप cold drinks ले लेते हो, तो होता क्या होता है, डिहाइड्रेटेड हो जाता है, उसी की वजह से ज़्यादा प्यास लगता है आपको शुगर की वजह से। तब उन लोगों का मार्केटिंग स्ट्रेटेजी भी है कि आप जितने प्यासे होगे उतना ही cold drinks ज़्यादा पियोगे और उतना ही वो ऑफर भी आपको ऐसे ही देते हैं। तो पाँच सौ एम एल को फोर्टी रुपीज़ और सेवन फिफ्टी एम एल को फोर्टी फाइव रुपीज़। आपने सोचा कि पाँच रुपये में मुझे ढाई सौ एम एल ज़्यादा मिल रहे हैं तो हम सात सौ पचास क्यों ले, क्यों ना ले लें, तो फिर सात सौ पचास ही खरीद लेते हैं। लेकिन आपका कैपेसिटी है फाइव हंड्रेड एम एल का, आप जब ले ही लिया है तो फिर पीना ही पड़ेगा, तो आप ज़्यादा cold drinks पीते हो, जो कि आपकी बॉडी के लिए बहुत ही खराब। कुछ लोग सोचते हैं ये जो जीरो शुगर वाले आते हैं cold drinks, क्या हम उसे यूज़ कर सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। ये उतना ही खतरनाक है जितने नॉर्मल cold drinks होते हैं। वहाँ पे यूज़ करते हैं, यूज़ करते हैं एस्पार्टेम करके एक आर्टिफिशियल स्वीटनर, जो कि आपका कैंसर का मेन रीजन होता है। जो डेवलप्ड कंट्री है वहाँ पे ऑलरेडी इशू किए गए हैं, इस-, इनके ऊपर ऑलरेडी कार्रवाई चल रही है। देश एक डेवलपिंग कंट्री है, यहाँ पे इतना इशू इतना इशू कोई नहीं कर रहा है इसको लेके। फिर भी अगर आप ये पांच हैबिट्स को चेंज कर सकते हैं जैसे कि मैंने बोला, तो शायद आपकी हेल्थ में कुछ फ़र्क ज़रूर पड़ेगा। और अगर आपको कुछ इस इन चीज़ों के बारे में कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बोले, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा। और ऐसे ही कुछ हेल्दी वीडियो के लिए मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। तब तक स्टे हेल्दी, स्टे HAPPY.